हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Adani Power की। Adani Power पे हमने पहले भी काफ़ी वीडियोस बनाई हैं और बताया है कि ये जो अदानी ग्रुप है मोमेंटम के लिए जाना जाता है। लोअर सर्किट भी लगते हैं, अपर सर्किट भी लगते हैं, बट पहले ही स्टॉक जो है काफ़ी मल्टीपल हो चुका है। तो तेईस सौ बीस रुपये के आसपास देख सकते हैं, 2020 में इसका लेवल था। वहाँ से जो है स्टॉक अभी 284 के आसपास काम कर रहा है, यानी 10 गुना से भी ज़्यादा स्टॉक हो चुका है। और पहले भी हमने बताया था यहाँ पर जब हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की थी कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर स्टॉक जो है पहले भी इसने लोअर सर्किट्स लगाए थे यहाँ पर, तब हमने बताया था कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जब तक है स्टॉक एक अच्छा मूवमेंट इसके अंदर द्वारा से बन सकता है और उसी के आसपास से ही इसने बाउंस बैक भी किया और स्टॉक जो है ऊपर जाता हुआ नजर आया। अब अगेन यहाँ पर जो है इसने लोअर सर्किट लगाया है तो कितना नीचे आ सकता है उसके ऊपर बात करेंगे। और क्या हमने पहले भी सर्किट भी बताई थी कि जिसके थ्रू आप इसके अंदर पैसा बना सकते हैं, क्योंकि जब भी स्टॉक इस टाइप से दस बारह गुना हो जाए तो हमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ही इसमें काम करना होता है। टू आवर्स की जो प्लानिंग है पूरी की पूरी पॉलिसी हमने इसके अंदर अप्लाई की थी। तो आप देखिए यहाँ पर जो भी बड़ी कैंडल्स बनी थी टू आवर्स के ऊपर, तो जो टू आवर्स का कैंडल्स होती हैं वो मानी जाती हैं कि उसके अंदर नॉइसेज काफ़ी कम होंगी। तो यहाँ पर देखिए टू आवर्स का जो कैंडल बना उसका ही लोअर को हमें स्टॉप लॉस की तरह मानना है। ये बड़ी कैंडल बनी, इसका हमने स्टॉप लॉस लगाया, तो तब तक हम इसका स्टॉप लॉस करते रहे और ये स्टॉक जो है ऊपर चलता गया। यहाँ पर एक और नई कैंडल बनी, बड़ी कैंडल जो थी इस टाइप से देख सकते हैं, तब तक हम इसको स्टॉप लॉस लगाया इसका और उसके बाद हम इसको ट्रेल करते गए। नेक्स्ट कैंडल बनी टू आवर्स के बेस पे, जो ग्रीन कैंडल बनी ये बनी और इसका हमने स्टॉप लॉस लगाया, तो कोई भी स्टॉप लॉस देखिए हिट नहीं हुआ। ये लो यहाँ पर आया था, नेक्स्ट का लो इसका जो हमारा स्टॉप लॉस था हिट नहीं हुआ, यहाँ भी हिट नहीं हुआ। तो नेक्स्ट जो ग्रीन कैंडल बनी, ये वाली ग्रीन कैंडल जो बनी इसका स्टॉप लॉस हमने यहाँ पर लगाया और जैसे ही स्टॉक ऊपर की थ्रू नीचे आया तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ और हम बाहर हो गए। तो आप देखिए पहले भी इसने यहाँ पर स्टॉप जो सर्किट था ब्रेक हुआ था और हमारा जो स्टॉप लॉस था ऑलमोस्ट यहाँ पर था। इस कैंडल के थ्रू हमने यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया था ट्रेल के थ्रू। जो स्टॉक था ऊपर से नीचे आया, सर्किट ब्रेक हुआ, तो यहाँ पर हम आउट हो गए। और हमने बताया था कि जब आपको अगेन पोजीशन कब लेनी है, आपको पोजीशन तब लेनी है जब इसका जो हाई है, जो पहले का हाई था उसको ये ब्रेक करे। जब 256.95 को यहाँ पर ब्रेक किया, आप देख सकते हैं इतना गैप हमारा जरूर वेस्ट हुआ, बट ये था कि हम सेफ हुए क्योंकि मोमेंटम वो स्टॉक तभी पकड़ेगा जब वो अपने लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करेगा। तो यहाँ पर उसने अगेन ब्रेक किया और ऊपर जाता हुआ नजर आया। अब देखिए कि हमें नेक्स्ट मूव कब लेना है, हमें नेक्स्ट मूव तब लेना है जब इसका life time high again break हो। तीन सौ बारह रुपये को ब्रेक करके जब ये स्टॉक ऊपर मोमेंटम द्वारा पकड़ेगा तभी हमें इसके अंदर पोजीशन लेनी है, उससे पहले पोजीशन हमें नहीं लेनी है। तीन सौ बारह रुपये के ऊपर ही हमें पोजीशन लेनी है। नीचे के लेवल्स जो है जो दिखा सकता है वो बिल्कुल जो 272 का मार्क करके रख, 272 नहीं 262 का जो इस कैंडल का लो है उसको मार्क करके रखना है। 262 के लेवल तक ये स्टॉक जो है नीचे आ सकता है। और देखिए यहाँ पर भी इसका था तो 262 के आसपास ये स्टॉक जो है बिल्कुल आता हुआ नज़र आ सकता है। बट अगेन ये मोमेंटम ऊपर का ही पकड़ेगा। तो एक अप ट्रेंड में स्टॉक है जो मोमेंटम में होता है, जिस साइड का मोमेंटम होता है उस साइड ही चलता चला जाता है। तो यहाँ पर जो है अगेन स्टॉक मोमेंटम पकड़ सकता है, बट हमें जो ट्रेड लेना है वो इस बेस पे ही लेना है। जब इसका हाई ये क्रॉस करेगा तभी हम इसका जो है इसमें ट्रेड लेंगे। तो नीचे के लेवल के ऊपर इसे आने दीजिए और 262 के आसपास ये स्टॉक जो है आता हुआ नज़र आ सकता है। Thank you, धन्यवाद।